अगर आप बिहार बोर्ड क्लास टेंथ ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो तो आपके लिए यहाँ पर काफ़ी खुशखबरी वाला न्यूज़ है कि कोरोना वायरस के कारण मैट्रिक इंटर के रिजल्ट पर कोई प्रभाव पड़ने वाला नहीं है। नतीजे जो है कि समय से ही जारी किए जाएंगे। और यहाँ पर जो हिंदुस्तान न्यूज़ में छपी है तो इस न्यूज़ के अनुसार आप देख सकते हैं कि यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है कि BSEB Bihar board result 2020, Bihar board matric और इंटर के नतीजों पर नहीं पड़ेगा कोरोना वायरस का असर, नतीजे समय पर होंगे घोषित। तो चलिए जानते हैं न्यूज़ को हम विस्तारपूर्वक। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिहार बोर्ड मैट्रिक और इंटर के नतीजों पर कोरोना वायरस का कोई असर नहीं होगा। बिहार बोर्ड की तरफ से कहा गया कि नतीजे समय पर ही निकलेंगे। बिहार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव महाजन ने कहा कि समय पर निकलेगा मैट्रिक और इंटर का रिजल्ट। मूल्यांकन केंद्रों पर कोरोना वायरस के संक्रमण से बचने के लिए शिक्षकों की सुरक्षा के लिए पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। अपर मुख्य सचिव ने कहा कि बिना मूल्यांकन छात्रों को अगली कक्षा में प्रोन्नत करने पर शिक्षा विभाग करेगा विचार। कोरोना को लेकर शैक्षिक सत्र विलंब विलंबित नहीं होगा। तो काफ़ी खुशखबरी वाला न्यूज़ है सभी छात्रों के लिए कि रिजल्ट में कोई देरी होने वाला नहीं है। और बोर्ड का जो ऑफिशियल न्यूज़ है, चलिए दिखाते हैं कि बोर्ड का ऑफिशियल न्यूज़ क्या है कि रिजल्ट कब तक जारी किए जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है कि बोर्ड अध्यक्ष का जो बयान है कि श्री आनंद किशोर अध्यक्ष बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने किया घोषणा, इंटरमीडिएट एवं वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 2020 का परीक्षाफल पिछले वर्ष की भांति मार्च अप्रैल में ही जारी होगा। तो इंटर का रिजल्ट मार्च में ही आएगा, लेकिन मैट्रिक का जो रिजल्ट है वो आपको अप्रैल में आएगा। तो मार्च के अंतिम तक में जो है कि इंटर का रिजल्ट फाइनली आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आपने देख ही लिया है कि कोरोना वायरस के कारण भी मूल्यांकन कार्य और जो भी कार्य है वेरिफिकेशन का कार्य रोका नहीं जाएगा। तो सभी छात्र चाहते हैं कि जैसे ही रिजल्ट आए और उनको जानकारी मिले तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दे और कम से कम इस मैसेज को 10 ग्रुप में ज़रूर शेयर करें इस वीडियो को, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं कि ये ऑफिशियल अनाउंसमेंट है।